Hello friends, class twelfth IP में अब हम लोग बात करने वाले हैं series versus 1D data structure and NumPy array को लेकर के। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग यहाँ पर कंपेयर करेंगे कि जो सीरीज है और जो लिस्ट है अपने पास उसमें क्या कुछ डिफरेंसेस है, और ऐसे ही दूसरे और भी डेटा स्ट्रक्चर को लेकर के बात करने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करते हैं सीरीज ऑब्जेक्ट वर्सेस लिस्ट को लेकर के। जो हमारे पास में सीरीज होती है यानी कि pandas का एक डेटा स्ट्रक्चर है, और जो अपने पास में Python में लिस्ट है उनमें क्या कुछ डिफरेंस है ये हम बात कर लेते हैं। डेफिनेशन को लेकर के बात करते हैं दोस्तों, ये आपके पास है वन डायमेंशनल लेबल्ड एरे होता है, ठीक है। वन डायमेंशनल लेबल्ड एरे का मतलब क्या हो गया है कि अगर इसमें आपने डेटा की अगर बात करें तो आपके पास 0 1 2 3 पर सपोज आपने कोई वैल्यू लिखी है जैसे कि 5 8 9 7, तो ये जो आप देख रहे हैं दोस्तों ये क्या कहलाता है आपके पास में इसका इंडेक्स, ठीक है। अब ये जो इंडेक्स है हो सकता है आप जीरो की जगह ए लिखना चाहें, इसकी जगह आप बी लिखना चाहें, इसकी जगह सी, इसकी जगह डी, तो आप इसका लेबल बदल रहे हैं, इट मीन्स आप इसका इंडेक्स चेंज कर रहे हैं। तो आप सीरीज में ये कर सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं लिस्ट को लेकर के, तो लिस्ट जो है वो एक ऑर्डर कलेक्शन है, इसका मतलब जीरो उसके बाद वन उसके बाद टू इसी तरीके से चलेगा। तो दोस्तों जो आपके पास लिस्ट होती है वो इस तरीके से चलती है, या फिर लास्ट वाले का एड्रेस होता है माइनस वन, उससे पहले वाला माइनस टू माइनस थ्री, ऐसे करते हुए आप चल सकते हैं। तो आपके पास दो तरीके होते हैं, इंडेक्सेस होता है, एक फॉरवर्ड और एक होता है आपके पास बैकवर्ड। तो यहाँ पर आपके पास ऑर्डर कलेक्शन ऑफ एलिमेंट्स होते हैं, जबकि यहाँ वन डायमेंशनल के अंदर अगर अपन बात करें तो लेबल्ड एरे होता है। इंडेक्सिंग को लेकर के बात करें तो आप इंडेक्स जो है वो कस्टमाइज कर सकते हैं, जबकि यहाँ पर ही हमेशा आपके पास इंटीजर बेस्ड ही रहने वाला होता है, हमेशा जैसे मैं आपको बताता हूँ जीरो वन टू थ्री पे ही चलता है। टाइप्स को लेकर के बात करें तो दोस्तों आपके पास होमोजीनियस है, मतलब ऑल एलिमेंट्स कह सकते हैं must be one of the same data type. या तो आपका पूरा डेटा किस टाइप का होगा इंटीजर, या आपके पास वो पूरा डेटा होगा फ्लोट, या फिर वो सारा का सारा डेटा होगा स्ट्रिंग। तो आपके पास ये ये या फिर ये कोई भी एक डेटा आप ले सकते हैं, लेकिन जितने भी एलिमेंट्स है फिर वो सब एक ही टाइप के आपके पास होने वाले हैं। जबकि लिस्ट को लेकर के बात करें तो दोस्तों लिस्ट के अंदर आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डेटा भी डाल सकते हैं। हो सकता है आप इंटीजर डाल दें, हो सकता है आप उसके अंदर फ्लोट भी डाल दें, और हो सकता है लिस्ट के अंदर आप लिस्ट भी ले लें, जैसे कि आप पूरी लिस्ट जिसको हम लोग बोलते हैं, तो लिस्ट के अंदर भी आपके पास लिस्ट हो सकती है। ऐसे ही अगर हम बात करें ऑपरेशंस को लेकर के अगर बात करते हैं तो दोस्तों support vectorise operation. Vectorise operation क्या होता है कि जैसे मैं अगर एक लिस्ट की बात करता हूँ, लिस्ट में ऐसा पॉसिबल नहीं है कि सभी एलिमेंट्स के ऊपर एक साथ काम हो जाए, जबकि इसमें इस वाले पे या दूसरे या तीसरे या चौथे जितने भी एलिमेंट्स इस सीरीज में उन सब के ऊपर आप काम कर सकते हैं एलिमेंट वाइज, ठीक है। तो लिस्ट में क्या है, no built in vectorised operation, list के अंदर वेक्टराइज्ड ऑपरेशन नहीं होता है, ठीक है। इसके लिए फिर आपको क्या करना पड़ता है, एक लूप चलाना पड़ता है, लूप के बेसिस पर आप ये सारे काम कर सकते हैं। अगर बात करते हैं मिसिंग डेटा हैंडलिंग को लेकर के, तो can handle missing data with N A N values, जबकि हमारे पास लिस्ट के अंदर दोस्तों no built in support for missing data. इसके लिए आपको फिर जो है वो कस्टम हैंडलिंग करनी पड़ती है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लिस्ट के अंदर खुद अपने हिसाब से उसको मैनेज करते हैं, जबकि Series में आप इसको कह सकते हैं कि इनबिल्ट इसके फीचर्स हैं। इसी टाइप से अगर हम बात करें कि इंटीग्रेशन को लेकर के, तो हम लोग कह सकते हैं integral to pandas data frame, आप Series के बेस पे डेटा फ्रेम बना सकते हैं। जबकि यहाँ बात करें not directly integrated with pandas, यही डायरेक्ट आपके साथ जो है वो लिस्ट वो pandas के साथ कनेक्ट नहीं होता है, ठीक है, but can be converted to series और डेटा फ्रेम। तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा, लिस्ट को बनाना पड़ेगा Series में या डेटा में, उसके लिए आपको पहले pandas को यूज करना पड़ेगा। मेमोरी को लेकर के बात करें तो ये आपके पास Series जो है वो ज़्यादा मेमोरी ऑक्यूपाई करता है, ठीक है, क्योंकि इसकी जो कह सकते हैं कि फिक्स डेटा टाइप है इसकी वजह से, तो more memory efficient due to fix data types. जबकि अगर हम लिस्ट को लेकर के बात करें तो लेस मेमोरी इफेक्टिव आपके पास एफिशिएंट होता है when storing large data of mixed type. तो आप यहाँ पर जो है वो जनरली लिस्ट को ज़्यादा यूज़ करेंगे Series के बजाय, क्योंकि ये जो है वो इसकी साइज जो है मेमोरी में वो थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है। इसी टाइप से परफॉर्मेंस को लेकर के बात करें तो Series जो है वो फास्टर है, ठीक है, तो faster for large scale data operation due to optimization. जबकि अगर अपन बात करते हैं लिस्ट को लेकर के तो स्लोअर फॉर लार्जर स्केल, ठीक है, तो ये थोड़ा अगर बड़े लेवल पे बात करेंगे तो लिस्ट जो है वो थोड़ी धीरे काम करेगी, उसकी प्रोसेसिंग थोड़ी स्लो होगी। यूज केस की बात करें तो कह सकते हैं suitable for label data, time series and large scale data operation. जबकि लिस्ट को लेकर के बात करें तो suitable of general purpose programming and small collection of mix data. तो थोड़ा ही डेटा है, आप यहाँ पर ये लिस्ट को यूज कर सकते हैं। बड़ा डेटा है, लेबल डेटा है, तो फिर आप यहाँ पर Series को यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हमने बात करा है Series और लिस्ट में क्या डिफरेंस है। अभी हम बात करेंगे Series और डिक्शनरी को लेकर के इनमें क्या डिफरेंस है। तो देखिए डेफिनेशन वाइज बात करें तो one dimensional label array with index label है। इसमें आपके पास क्या होते हैं, इंडेक्स है यानी कि लेबल्स होते हैं। जबकि की इसके अंदर अगर अपन बात करें, ठीक है, डिक्शनरी में, तो इसमें क्या होता है आपके पास की और वैल्यू का पेयर होता है। इंडेक्सिंग को लेकर के अगर बात करें, index label can be customise, इसमें आप कस्टमाइज कर सकते हैं, बाद में आप इसमें चेंजेस कर सकते हैं। तो यहाँ लिखा है की सब एज इंडेक्सेस और अनऑर्डर और आपके पास यूनिक होता है, ठीक है। तो Series आपके पास आ, कह सकते हैं डुप्लीकेट भी हो सकता है इंडेक्स, जबकि इसमें ऐसा नहीं हो सकता है। डेटा टाइप को लेकर के बात करें तो होमोजीनियस होता है। होमोजीनियस का मतलब क्या होगा, all element must be same type, जबकि ये आपके पास हेट्रोजीनियस है बिल्कुल जैसे कि लिस्ट की तरह, ठीक है। तो इसमें आपके पास की और वैल्यू का पेयर होता है और ये सभी आपके पास डिफरेंट डिफरेंट डेटा टाइप्स के हो सकते हैं। फिर बात करते हैं ऑपरेशन को लेकर के, सपोर्ट वेक्टराइज ऑपरेशन, ये वेक्टराइज ऑपरेशन सपोर्ट करता है, जबकि डिक्शनरी जो है वो वेक्टराइज ऑपरेशन को सपोर्ट नहीं करता है। उसके लिए आपको क्या यूज करना पड़ेगा, लूप, जैसे अपन लिस्ट में भी बात करते हैं। मिसिंग डेटा को लेकर के बात करें तो इसमें मिसिंग डेटा हैंडल होता है, जबकि यहाँ पर बात करें missing keys return a key error, अगर आपने वहां पर एम्प्टी डाला तो यहाँ आपके पास क्या आएगा, की एरर आएगा। और कैन यूज गेट फंक्शन, ठीक है, रिटर्न अ डिफॉल्ट वैल्यू, तो यहाँ आपको यूज करना पड़ेगा गेट फंक्शन को।
इसी तरीके से दोस्तों अगर बात करते हैं हम लोग तो हमारे पास आएगा मेमोरी को लेकर के, तो मोर मेमोरी है जबकि यहाँ पर लेस मेमोरी होगा, ठीक है। इसी टाइप से परफॉर्मेंस को लेकर के बात करें तो लार्ज स्केल पे आप इसको यूज़ कर सकते हैं, न्यूमेरिक कंप्यूटेशन आप यहाँ पर कर सकते हैं, जबकि इसको बात करें तो कह सकते हैं कि efficient for lookup and insertion but not optimised for numerical computation. तो ठीक है, आप डेटा स्टोर कर सकते हैं, ठीक है, ऑप्टिमाइज कर सकते हैं, लेकिन अगर अपन बात करें न्यूमेरिकल कंप्यूटेशन को लेकर के, मतलब कैलकुलेशंस वगैरह उस लेवल पे, तो यहाँ आप इसकी जो है परफॉर्मेंस थोड़ी कम हो जाती है। इसी टाइप से इंटीग्रेशन को लेकर के बात करें तो कह सकते हैं कि integral of panda data frame and can be easily converted convert कर सकते हैं हम लोग टू और फ्रॉम अदर pandas ऑब्जेक्ट किसी दूसरे में, जैसे कि डेटा फ्रेम में या किसी और में भी अगर आप बदलना चाहें Series को तो आप कन्वर्ट कर सकते हैं, जबकि इसमें क्या can be converted to a series, ठीक है, और data frame but not inherently part of pandas. Use की बात करें तो कह सकते हैं आइडियल फॉर न्यूमेरिकल डेटा, जबकि इसकी बात करें तो ये क्या है, की और वैल्यू के पेयर में अगर आपको कुछ डेटा स्टोर करना है लाइक टेबल या एसोसिएटिव एरे की तरह, तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो डिक्शनरी हम लोग पहले भी यूज़ करके देख ही चुके, ठीक है। इसी टाइप से दोस्तों अब अगर हम बात करते हैं तो यहाँ Series और 1D NumPy Array को लेकर के बात करें तो NumPy क्या हो गया आपके पास में, ये भी आपके पास एक लाइब्रेरी है जैसे कि pandas होती है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले तो NumPy को डाउनलोड करना पड़ेगा, इंस्टॉल करना पड़ेगा और उसके बाद आपको अपने कोड के अंदर इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है, और उसके बाद आप इसको यूज करते हो। तो दोनों में डिफरेंस क्या है, in case of ND arrays you can perform vectorise operation only if the shape of two ND arrays match. इसका मतलब वेक्टराइज ऑपरेशन क्या हो गया कि जैसे कि आपके पास इसके अंदर सपोज तीन एलिमेंट है और दूसरे के अंदर भी अगर आपके पास तीन एलिमेंट है तो ही आप यहाँ पर इसको यूज़ कर पाएंगे। अगर आप किसी भी टाइप के आ, कह सकते हैं कि वेक्टराइज ऑपरेशन करें तो यहाँ कहने का मतलब क्या हो गया कि शेप आपके पास इक्वल होने चाहिए, ठीक है। तो in case of ND arrays you can perform vectorise operation only if the shape of two ND arrays match, दोनों के शेप, दोनों की साइज अगर इक्वल है तो, अदरवाइज ये आपको क्या दे देगा, एरर। लेकिन मैं बता चुका हूँ Series में क्या होता, हमने प्रैक्टिकली करके देखा है दोस्तों कि अगर आप वेक्टराइज ऑपरेशन कर रहे हैं और दोनों की अगर यहाँ पर लेंथ इक्वल नहीं भी है, ठीक है, तो हमने क्या देखा था वहां पर क्या मिल गया था आपको NaN, तो ये NaN दे देगा आपको कौन, Series. इसी टाइप से इन एनडी एरे कह सकते हैं the indexes are always numeric. इसमें क्या होगा आपके पास इंडेक्स, अगर मैं ऐसे कहता हूँ तो यहाँ पर आपके पास इंडेक्स क्या होगा, zero then one then two then three, इस तरीके से। जबकि Series में क्या होता है, Series में आप इंडेक्सेस बदल सकते हैं, इसकी जगह ए, इसकी जगह बी, इसकी जगह सी, इसकी जगह डी, या कुछ और भी, कुछ और नाम, कुछ और वैल्यू रखना चाहते हैं आप इंडेक्स में तो वो भी आप कर सकते हैं। यानी कि अगर मैं कहूँ तो इंडेक्सेस हमेशा न्यूमेरिक रहेंगे किसमें, 1D NumPy array में, जबकि आप यहाँ पर लेबल्ड इंडेक्स है तो आप इसमें चेंज भी कर सकते हैं।
ऐसे ही दोस्तों अगर अपन टेबुलर अगर देखें डिफरेंसेस तो क्या है, ये होमोजीनियस से सेम टाइप होता है। इसके अंदर आप क्या कह सकते हैं, इसमें भी आपको बोल रहा है it store homogeneous elements same data type, इसमें भी आपका डेटा टाइप सेम ही रहेगा और इस वाले में भी आपका सेम डेटा टाइप ही रहने वाला है। टाइप ये तो आप इंटीजर रखेंगे या फ्लोट या कोई और type. It support explicit indexing, ठीक है, जबकि इसमें क्या बोल रहा है, it does not support explicit indexing. तो इसमें आपके पास आप अपने हिसाब से इंडेक्सेस नहीं कर सकते, Series में आप अपने हिसाब से इंडेक्सेस रख सकते हैं। इसमें बाय डिफॉल्ट आपके पास जीरो से ही शुरू होता है। It support indexes of numeric as well as string, तो आप इसके अंदर इंडेक्सेस को न्यूमेरिक के साथ साथ स्ट्रिंग भी रख सकते हो, जबकि इसमें क्या आपके पास हमेशा न्यूमेरिक ही रहने वाला है। ऐसे ही it can perform vectorise operation, इसमें आप वेक्टराइज ऑपरेशन कर सकते हैं, जबकि 1D एरे में क्या है, it can perform vectorise operation on two N D array only if the same shape आपके पास होंगे। अगर शेप मैच होंगे तो ही कर पाएगा, जबकि इस वाले में आपके पास यहाँ कह सकते हैं एन एन आपको दे देगा, ठीक है। इसी टाइप से it take more memory compare to a NumPy array, जबकि वो अगर अपन बात करते हैं 1D NumPy array को लेकर के तो इसकी जो मेमोरी है वो कम ऑक्यूपाई करता है। तो इससे बहुत सारे डिफरेंसेस आपके पास हो सकते हैं, कुछ बेसिक डिफरेंसेस मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आज हम लोग एक बार इतना ही देख लेते हैं। अगले वीडियो में एक और नया टॉपिक आप लोगों के लेकर के आने वाला, जिसमें हम बात करेंगे डेटा फ्रेम को लेकर के। तो डेटा फ्रेम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.